दोस्तों, आपने कभी ना कभी या कहीं ना कहीं cloud computing टर्म को ज़रूर सुना होगा। क्या आप जानते हैं cloud computing क्या होता है या इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, या हम सब आज कैसे ना कैसे cloud computing से जुड़े हुए हैं? इन सारी चीज़ों पे मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। आपको बिल्कुल आसान सरल भाषा में पूरे टॉपिक को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी के साथ आप जुड़ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं cloud computing के बारे में। सबसे पहले हम समझते हैं कि cloud computing क्या होता है। अगर cloud computing को मैं आसान और सरल भाषा में आपको बताना चाहूँ तो cloud computing एक कंप्यूटिंग सर्विसेज डिलीवरी नेटवर्क है जो आपको ओवर the internet सारी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जैसे कि database, compute, networking, storage, intelligence वगैरह वगैरह। ओवर the internet आप ये सारी सर्विसेज ऑन डिमांड प्राप्त कर सकते हैं, वही cloud computing होती है। इसमें सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि आपको कोई अपफ्रंट पैसा पे नहीं करना है, आप जितना यूज़ करेंगे उतना ही आपको पे करना है। तो क्लाउड हमेशा pay as you go model पे वर्क करता है। Pay as you go model पे वर्क करने के कारण आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं, आपको किसी भी तरह के अपफ्रंट कॉस्ट के बारे में नहीं सोचना पड़ता। जबकि ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट जैसा कि हम देखते हैं, अगर आप अपने पर्सनल सर्वर्स ख़रीदते हैं उसमें क्या होता है, आपको पर्सनली आपका सर्वर परचेज़ करना पड़ता है, उसके लिए रैक, स्विचेस और वो सारी चीज़ें परचेज़ करनी पड़ती हैं। चाहे आप उसको फुल्ली यूटिलाइज़ करें चाहे ना करें, आपको उन सब की कॉस्ट अभी देनी पड़ेगी। जबकि क्लाउड के केस में आपको ये सारी चीज़ अपफ्रंट नहीं देनी, सिर्फ आप आर्ली या सेकेंड के बेसिस पे compute services, database services, networking services वहाँ से अक्वायर कर सकते हैं। अगर इसकी की बेनिफिट्स मैं आपको बताना चाहूँ, क्योंकि ये आपके फिजिकल डेटा सेंटर और ये कि किसी आपके इन हाउस डेटा सेंटर में नहीं है, तो उन सारी चीज़ों को आपको उनके हार्डवेयर को मेंटेन करने के लिए आपको कोई ज़्यादा एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा, आपको अपनी मेन पावर नहीं लगानी। वो किसी जिस भी एनवायरनमेंट में है वो उनको इंफ्रास्ट्रक्चर लेवल पे कहीं ना कहीं वो उनको सब मैनेज करके रखते हैं। उसकी सिक्योरिटी देख लीजिए। बट क्लाउड में भी दो टाइप की सिक्योरिटी होती है, बट मैं बेसिक सिक्योरिटी की बात कर रहा हूँ, सारी चीज़ आपको मैनेज करके मिलती है, तो आपको इतना ओवरहेड नहीं लेना पड़ेगा उसके लिए। अब मैं आपको बता देता हूँ कितने तरह के क्लाउड होते हैं। मुख्यतः तीन तरह के ही होते हैं। First is private cloud. Private cloud मतलब ये किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा चलाया जाता है और वो उनका प्राइवेट होता है, उसमें किसी और कंपनी का कोई एक्सेस नहीं हो सकता है। अब बात कर लेते हैं पब्लिक क्लाउड की। पब्लिक क्लाउड जैसा कि नाम से पता चल रहा है, पब्लिकली सबके लिए अवेलेबल होता है, रिस्ट्रिक्टेड कंट्रीज़ के अलावा जहाँ से भी आप इसे एक्सेस करना पाएँ करना चाहें या वहाँ पे आप अपना रिसोर्सेज बनाना चाहें, वो सारे काम आप वहाँ से कर सकते हैं।
और अपने एनवायरनमेंट को डिप्लॉय करना, वो सारी चीज़ें आप पब्लिक क्लाउड पे इजीली कर सकते हैं। और सबसे बेस्ट और सूटेबल क्लाउड पब्लिक क्लाउड ही होता है बिगिनर के लिए। और थर्ड नंबर पे आता है गाइस हाइब्रिड क्लाउड। इसमें क्या होता है, एनवायरनमेंट के कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर के कुछ कंपोनेंट आपके पब्लिक अवेलेबल क्लाउड पे होते हैं, कुछ आपके इन हाउस प्राइवेट क्लाउड पे होते हैं। ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। अब मैं आपको कुछ रियल टाइम एग्जांपल के थ्रू cloud computing को समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आप मेल करने के लिए जीमेल का यूज़ करते हैं, अगर वीडियो देखने के लिए यूट्यूब का यूज़ करते हैं, या अपने फेवरेट वेब सीरीज़ या किसी शोज़ को देखने के लिए ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स का यूज़ करते हैं, तो कहीं ना कहीं आप क्लाउड को यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि बैकएंड में कहीं ना कहीं ये सारी कंपनी पूरी तरह से क्लाउड पे ही डिपेंडेंट है। चाहे ये इनका प्राइवेट क्लाउड हो सकता है, चाहे इनका पब्लिक क्लाउड हो सकता है, या इन दोनों में से एक ना होकर एक हाइब्रिड कॉम्बिनेशन हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप देखते हैं तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं क्लाउड पे ही डिपेंडेंट है। जैसे जैसे डेटा इंक्रीज़ हो रहा है, जैसे जैसे लोगों की डिमांड एंड जनरेट हो रही है हर पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के लिए, तो क्लाउड की डिमांड बढ़ती ही जाएगी। तो इस cloud computing में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी भी आने वाली है आगे आने वाले टाइम में, तो उसकी भी बात करते हैं इस वीडियो में। अब बात करते हैं ये cloud computing आपके लिए कैसे बेनिफिशियल हो जा सकता है एज ए इंडिविजुअल और एज ए बिजनेस ओनर। अगर आप अपनी एप्लीकेशन या अपनी वेबसाइट को स्केल करना चाहते हैं, बड़े लेवल पे ले जाना चाहते हैं, आप cloud computing की मदद ले सकते हैं, जिसमें आप ज़्यादा ओवरहेड ना करके आप क्लाउड पे डिपेंडेंट हो जाएंगे। अगर एज ए इंडिविजुअल या as as a job seeker आप देख रहे हैं cloud computing को, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा सेक्टर हो सकता है इनिशियली जाने के लिए, क्योंकि इसमें आ, आपको बहुत ही कम टाइम के बाद अच्छे सैलरी पैकेजेस मिल सकते हैं। अगर मैं आ, कुछ मिनिमम से मैक्सिमम का आपका अमाउंट बताऊं तो इसमें आपको कम से कम तीन लाख से पचास लाख एल पी ए तक का पैकेज मिल जाता है। ये भी डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी और एक्सपीरियंस पे। अगर आपको फिर भी ऐसा कुछ लगता है कि मैंने इस वीडियो में कुछ ऐसे टॉपिक्स छोड़ दिए हैं या आप मेरे से और कुछ भी इस cloud computing पे बात करना चाहते हैं, तो मेरे डिस्क्रिप्शन में एक TopMate का भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे क्लिक करके आप मेरे साथ वन ऑन वन सेशन भी बुक कर सकते हैं, वहाँ से आप मेरे साथ डिस्कशन भी कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई हो। अगर अच्छा लगा हो तो एक वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Thank you so much guys.